आप देख सकते हैं कितनी ब्यूटिफुल लग रही है। आपके लिए आपके लिए आपके लिए लिका रही हूं चिकन स्टुफ ब्रेट की बहुत ही इंट्रस्टिंग और टेस्टी रेसिपी इसको रमजान में जरू ट्राय करिए। हम इसे बिना अवन के बनाने वाले हैं तो प्लीज मिले चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करकी जाएगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं येस्ट एक्टिव कर लेते हैं जिसके लिए मैं ले रही हूं 2 चमच येस्ट, 2 चमच पाउडर शुगर, मिक्स कर देंगे अब हम इसमें टाल देंगे एक कब गुनबोना पानी अब इसको हम दस मिलिट लिए राइस होने देंगे अब हम ये लेंगे 2 कप मैदा उसमा में डाल दूंगे आदा चमच नमक, 1 तेबल सुन मैटेड बटर और ये येस्ट अब हमारा एक्टिव हो चुका है ये हम इसमे अब हम इसका 1 soft dough बना कर रेड़ि कर लेंगे अब इसे मैदे को समेक ने के पैल हम इसमें अधे चमच में अधे बटर डालेंगे और इसको फिर से अच्छे से गून लेयंगे अब आप रूग सकने हमे बिटकुल सौफ मैदा गून कर रेड़िया है अब हम इसको राइस होन करेंगे के बाद हम इसमें डाल देंगे 200 ग्राम चिकन का मैंने कीमा लिया है वह आदा चमच नमक आदा चमच लाल मेच पाउडर आदा चमच गरम मसाला पाउडर फोड़ी से रेड चिली फ्लेक्स थोड़ा सा मिक्स हर्व एक शिम्ला में चॉप करेंगे आदा चमच अधा क अधान पेस्ट अधके लगभग स्लोव फ्लेम पर हम इसको दस मेट तक पका लेंगे अब देगे चिकन ने खुद इतना पानी छोड़ दिया है कि पानी में चिकन गलकर हमारा रेडी हो जाएगा पानी को हम अच्छ से सुखा लेंगे बलास में इसमें डाल देंगे एक चम और इसको ढख कर अब हम तेज आच पर प्रीहिट कर लेंगे मतलब इसको तेज गरम कर लेंगे तो अभी आप देख सकते हैं मैधा हमारा बहुत अच्छ से राइस हो चुका है आम इसके पेड़े तोड़ लेता है इस तो अब हम अपने पेड़े को बेल लेंगे जिसकी में मकई कार्टा इसलिए लेता है ताकि इसका क्रस्ट और टेस्ट अच्छा आता है तो हमें इनको बेलना है इस तरह से लंपाई में गोल हमें इनको नहीं बेलना तो हम इस पर रखेंगे ये चिकन की स्टफिंग में किस तरह से रख रहे हूं हम इसी तरह से रखनी है अब इस इस तरह से लंबे-लंबे स्ट्रिप कट करने हैं, यह पीत नहीं रखना है, दूसरे साइट से भी हम ऐसी ही कटिंग कर लेंगे, अब हमें इसके इस पार्ट के लगाना है पानी, इस तरह से एक ब्रश की हेल्प से आर खानी लगा देंगे अच्छे से, अब इस तरह से पानी कर देंगे, तो इसी तरह से हम यह सारे स्टैप कर लेते हैं, तो इसी तरह से हम अपने सारे ब्रेट से स्टैप कर लेंगे, ब्रेट को बेक करना है, उसके ओकर हम डालतेंगे यादा बटर और अच्छे से चारो तरह से लगा देंगे, अब इस तरह से ब्रेट करने के बाद बढ़े अचछे लगा देंगे लगा देखे बेदे लेटाइगेafft अचे लेघ बहले एंड़ी writ expos. अब डीध करने के लिए आधात हैं मेट दोन इसाड़ान स्कंट। और अब चूले को गदेंगे मेडियम फ्लेम पर और इसको ढखके लगबक 30 मिट तक बेक करना है अब 200 डिग्री पर प्रीहिट आवन करने के बाद इसको हमें उसमें बेक करना है 20 मिनट के लिए तो हम इसको बेक कर लेते हैं तो अब हम अपमें बहुने वाली ब्रेट को आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा है अब हम इनको सर्फ कर लेते हैं लोक आप देख सते हैं कितनी ब्यूटिफुल लग रही है खाने में भी उतनी डिलिशिस और टेस्टी है अब मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूं तो आप इसको जरूर इंजॉय करिएग तो इसको जरूर ट्राय करिए और अगर मेरी रेसिपी आप सबको पसंद रहा है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करकी जाहिएगा